इस वीडियो में हम सीखेंगे कीटोन क्या है, कीटोन की IUPAC और सामान्य नामकरण विधि। जब एक ऑक्सीजन परमाणु कार्बन परमाणु के साथ डबल बॉन्ड बनाता है तो कार्बोनिल फंक्शन ग्रुप प्राप्त किया जाता है। कार्बोनिल ग्रुप का कार्बन परमाणु ऑक्सीजन परमाणु के अतिरिक्त दो अन्य परमाणु से बंधा होता है। कार्बोनिल ग्रुप के कार्बन पर विभिन्न परमाणु समूहों की उपस्थिति से फंक्शनल ग्रुप्स की एक विस्तृत श्रृंखला उत्पन्न होती है। दो सबसे महत्वपूर्ण फंक्शन ग्रुप एल्डिहाइड और कीटोन हैं। एक एल्डिहाइड में कार्बोनिल कार्बन पर कम से कम एक परमाणु हाइड्रोजन होता है और कीटोन में कार्बोनिल कार्बन से बंधे हुए दोनों परमाणु अन्य कार्बन परमाणु होते हैं। हम आगे इस वीडियो में केवल कीटोन फंक्शन ग्रुप पर ही विचार करेंगे। कीटोन की क्लासिफिकेशन की बात करें तो कीटोन दो तरह के होते हैं, सरल कीटोन और मिश्रित कीटोन। यदि एल्काइल ग्रुप समान हो तो सरल कीटोन और अगर एल्काइल ग्रुप समान न हो तो मिश्रित कीटोन के नाम से जाना जाता है। इसे क्रमशः सिमेट्रिकल और अनसिमेट्रिकल कीटोन से भी पहचाना जाता है। उदाहरण के लिए डाइमेथिल कीटोन एक सरल कीटोन है और एथिल मेथिल कीटोन एक मिश्रित कीटोन होता है। ध्यान रहे, तीन कार्बन वाला कीटोन सबसे छोटा कीटोन कहलाता है। कीटोन के नामकरण के दो सामान्य तरीके हैं। पहली विधि International Union of Pure and Applied Chemistry द्वारा उपयोग किए जाने वाली प्रणाली पर आधारित है। यह विधि खुली श्रृंखला वाले एलिफैटिक कीटोन के IUPAC नाम प्राप्त करने के लिए एल्किल ग्रुप यानी एल्केन, एल्कीन और एल्काइन के अंत में स्थित ई अक्षर को हटाकर ओन प्रत्यय जोड़ा जाता है। कीटोन्स में कार्बन की सबसे लंबी श्रृंखला को क्रमांकित उस सिरे से शुरू किया जाता है जहां कीटोन ग्रुप्स सबसे नज़दीक स्थित होता है। प्रतिस्थापियों को उपसर्ग के रूप में अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के क्रमानुसार कार्बन श्रृंखला में अंकों द्वारा स्थिति प्रदर्शित करते हुए लिखते हैं। एल्कीन्स और एल्काइन्स में बॉन्ड का नाम अंकित भी किया जाता है, जैसे four ethyl hex five yne three one से आप समझ सकते हैं, जिसमें एल्काइन की बॉन्ड की स्थिति को संख्या द्वारा दर्शाया गया है। अगर एक ही कार्बन श्रृंखला में एल्डिहाइड और कीटोन फंक्शनल ग्रुप उपस्थित होते हैं तो कीटोन को नामित करने के लिए ऑक्स शब्द से प्रतिस्थापित संख्या का नाम दिया जाता है। उदाहरण के लिए थ्री ऑक्स पेंटेनल। अब बात करते हैं कीटोन्स की सामान्य नामकरण विधि की। कीटोन्स के सामान्य नाम उत्पन्न करने के लिए कार्बोनिल ग्रुप्स से जुड़े दो एल्किल या एरिल ग्रुप्स का नामकरण किया जाता है। प्रतिस्थापियों की स्थिति को ग्रीक अक्षर alpha, alpha dash, beta, beta dash आदि द्वारा प्रदर्शित करते हैं। अल्फा, अल्फा डैश कार्बन परमाणु वे होते हैं जो सीधे कार्बोनिल ग्रुप से संलग्न होते हैं। कुछ कीटोन्स के ऐतिहासिक सामान्य नाम होते हैं, जैसे सरलतम डाइमेथिल कीटोन को एसीटोन कहते हैं। एल्किल फेनिल कीटोन का नाम लिखने के लिए एसिल ग्रुप के नाम को फिनॉन शब्द के साथ प्रत्यय के साथ जोड़कर लिखा जाता है, जैसे उदाहरण के लिए एसीटोन फिनॉल, प्रोपियोन फिनॉन और बेंजोफिनॉन।